तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका टेक्निकल Work यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आपके घर में भी इस टाइप का Socket लगा होगा, चाहे वो छः एम्पियर का लगा हो चाहे सोलह एम्पियर का लगा हो, इसके अंदर एक कवर सा लगा होता है जिसे हम शटर कह सकते हैं। क्या होता है जब हम इसमें Plug लगाते हैं तो Plug जल्दी लगता नहीं है, और कभी कभार ऐसा भी होता है ज़बरदस्ती हम लगा भी देते हैं तो क्या होता है जब हम इसे निकालते हैं तो निकालते समय प्रॉब्लम आती है, तो इस टाइप की प्रॉब्लम आ सकती है। और इसी के साथ यहाँ पर अगर हम चार्जर को लगाते हैं फिर टू पिन Plug को लगाते हैं तो हमें क्या करना पड़ता है, Tester या Pen की सहायता से इसके शटर को ऊपर करना पड़ता है। इसके बाद हमारा टू पिन Plug या फिर इस टाइप का जो चार्जर होता है वो लगता है। तो इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए हमें क्या करना है, स्विच बोर्ड को खोल लेना। देखिए ऊपर वाले कवर को निकाल दिया, जितने स्क्रू लगे थे इसको भी मैंने खोल दिया। देखिए यहाँ पर मैंने स्विच बोर्ड को ओपन कर दिया। अब यहाँ पर हमें Socket को देखना है, यहाँ पर Socket पे वायर कनेक्ट है उसको निकालना है। सबसे पहले हमें क्या करना है, मेन सप्लाई को बंद कर लेना है, एमसीबी को बंद कर लेना है ताकि आपको करंट ना लगे। तो देखिए यहाँ पर जो आपको Socket पे वायर दिखाई दे रहा है, Socket पे से जो भी वायर कनेक्ट हो रखा है उसको आपको खोल लेना है। तो देखिए यहाँ पर मैं Tester की सहायता से मैंने एक वायर को खोल दिया है। आपके Socket में जितनी वायर कनेक्ट हो रखी है उसको निकाल देना। देखिए यहाँ पर तीन वायर कनेक्ट थी इस Socket में, मैंने निकाल दिया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर जो Socket है इसको हमें बाहर निकाल लेना है। इसे निकालने के लिए हमें क्या करना है, Tester की सहायता से ऊपर या नीचे की साइड इस टाइप से Tester लगाना और बाहर की तरफ प्रेस करना है। इससे क्या होगा, हमारा जो Socket निकल जाएगा। देखिए यहाँ पर निकल चुका है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर जो Socket आपको दिखाई दे रहा है, देखिए दो स्क्रू लगे हुए हैं, किसी किसी में तीन स्क्रू भी लगे होते हैं, किसी किसी में लॉक भी लगा होता है साइड साइड में। आपको क्या करना है, उसे खोल देना है। तो यहाँ पर क्या है, स्क्रू लगे हैं तो हम इस स्क्रू को खोल देते हैं। किसी किसी में लॉक लगा होता है, अगर लॉक लगा तो लॉक को खोल देना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसे खोल दिया। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर जो आपको इसका ऊपर वाला कवर दिखाई दे रहा है जिसे हम शटर कह रहे हैं, हमें क्या करना है, इसे निकाल देना है। तो चलिए निकाल लेते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने इसे निकाल दिया है। तो देखिए इस टाइप से होता है, इसमें स्प्रिंग भी लगे होते हैं। हमें क्या करना है, इसे निकाल के कहीं रख लेना है, कभी आपको वापस लगाना पड़े तो आप लगा सकते हैं। और इसी के साथ हमें क्या करना है, यहाँ पर जो ऊपर वाला कवर है इसको वापस लगा देना। देखिए यहाँ पर हमने शटर को निकाल दिया। अब जो स्क्रू लगे हुए थे इसको वापस लगा देना है। अगर लॉक लगा हुआ था तो लॉक को वापस लगा देना है। तो देखिए यहाँ पर हमने इसे फिक्स कर दिया। अब हमें क्या करना है, इसे स्विच बोर्ड में लगा देना है। देखिए इस टाइप से थोड़ा सा प्रेस करना है तो ये क्या होता है, लॉक लग जाते हैं इसके इस टाइप से। तो देखिए यहाँ पर हमारा Socket लग चुका है। अब जैसे यहाँ पर पहले वायर कनेक्ट थे वैसे हमें वायर लगा देना है। देखिए एक वायर को मैंने लगा दी जो कि न्यूट्रल सप्लाई ब्लैक वाली वायर, और इसी के साथ यहाँ पर हम अर्थिंग वाली वायर को भी लगा देते हैं। और यहाँ पर जो तीसरी वाली वायर थी, यहाँ पर जो येलो वाली वायर थी इसको भी लगा देना है। तो देखिए इस येलो वाली वायर को हम लगाए थे, जिससे क्या है स्विच के द्वारा यहाँ पर फेस सप्लाई Socket को मिल जाती है। तो देखिए यहाँ पर इसको भी मैंने लगा दिया, हमारा जो कनेक्शन हो चुका है। तो चलिए इसके स्विच बोर्ड को वापस फिक्स कर देते हैं। यहाँ पर जो इस टाइप का जो हमने शटर निकाला है Socket में, इसे निकालने में आपको थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, बट एक बार आप निकाल देते हैं उसके बाद आपको Plug लगाने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसके स्क्रू को लगा दिया है, जितने भी स्क्रू हैं आपको लगा लेना। इसके बाद स्विच बोर्ड को फिक्स कर देना। देखिए यहाँ पर मैंने स्विच बोर्ड को फिक्स कर दिया और यहाँ पर इसके ऊपर वाले कवर को भी लगा लेते हैं। देखिए यहाँ पर इस टाइप से मैंने इसके ऊपर वाले कवर को लगा दिया।
तो देखिए यहाँ पर जो हमारा Socket इस टाइप से दिखाई दे रहा है। अब इसमें हम 16 एम्पियर का Plug लगा सकते हैं, 6 एम्पियर का Plug लगा सकते हैं या फिर चार्जर लगा सकते हैं, टू पिन Plug आसानी से लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पर इस टाइप से लग जाता है और आसानी से निकल भी जाएगा। और इसी टाइप से आप अपने चार्जर को भी आसानी से लगा सकते हैं या फिर टू पिन Plug लगाना हो तो वो भी आसानी से इसमें लग जाएगा। तो दोस्तों इस टाइप से आप भी अपने Socket के शटर को हटा के इस टाइप की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और इसी साथ आपको ये भी ध्यान रखना है, अगर आपका जो स्विच बोर्ड है वो नीचे की तरफ लगा हुआ है या फिर बेड के आसपास लगा हुआ है और आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो इस टाइप से ना करें, शटर को ना निकालें, नहीं तो आपके बच्चों को करंट लग सकता है। अगर गलती से उसमें उंगली डाल देते हैं तो बच्चों को करंट लग सकता है, तो इस टाइप की प्रॉब्लम आ सकती है। तो इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों इसके अलावा आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप Comment करके पूछ सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर देना। इस Bell icon को प्रेस कर देना जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।